दोस्तों ये वीडियो है पोस्ट प्रेफरेंस से रिगार्डिंग आपका है। सी जी एल नाइनटीन के रिलेटेड मैं बात कर रहा हूँ आपका। काफ़ी लोग मैसेज कर रहे थे मेरे को कि सी जी एल नाइनटीन के रिगार्डिंग आप कुछ बातें बताओ पोस्ट प्रेफरेंस से रिलेटेड। तो ये उसी के रिगार्डिंग है। अभी मैं सी एच एस एल के डी वी में काफ़ी बिजी था बच्चे, तो उस चक्कर में टाइम नहीं मिल पा रहा था, लेकिन अब मैं इस पर फोकस कर रहा हूँ सी जी एल नाइनटीन के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। देखिए सबसे खास बात मैं आपको बताऊँ कि पोस्ट प्रेफरेंस का जो काम होता है आपका, वो पेपर देने से काफ़ी डिफ़िकल्ट काम होता है, राइट। आपने पेपर दिया होंगे प्री मेंस, आपको लगा होगा प्री में मुश्किल है, मेंस टफ है, राइट। तो उससे कहीं ज़्यादा डिफ़िकल्ट काम होता है आपका ऑर्डर का सिलेक्शन, पोस्ट का चुनना कि किसको ऊपर रखें किसको नीचे रखें, राइट। अच्छा, आपको लगेगा कि यार जिनके नंबर ज़्यादा है उनको टेंशन नहीं है, जिनके 670 है 660 नंबर है उनके तो कोई टेंशन। बच्चे बता दूँ मैं आपको कि जब मैं सी जी एल अट्ठारह में हैंडल किया था पोस्ट प्रेफरेंस वाला, तो मैंने नोटिस किया था बच्चे की मैक्सिमम जो हाई स्कोरर है वो ज़्यादा ही दिक्कत में है आपके, क्योंकि वहाँ पर और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट होता है कि यार उसमें सीटें कम है टॉप पोस्टों में, तो डाउट रहता है कि यार अगर इनकम टैक्स भर दिया तो सीधा नॉर्थ से सीधा साउथ चले जाएंगे, कि एक सीट का दिक्कत रहता है आपको, राइट। तो परेशान सभी हैं, high scorer, low scorer, middle scorer सभी परेशान हैं आपके, राइट। तो ये बड़ा काम की चीज़ है, क्योंकि बच्चे आपको एक लंबा समय अपनी लाइफ का इसमें गुजारना है, क्योंकि मान के चला जाए कि अगर आपकी कोई और दूसरी जॉब नहीं लग पाती है तो आपको अपनी लाइफ का आधा लाइफ आप इसमें गुजारोगे, राइट। तो आपको सोच के थोड़ा सा डिसीजन लेना है, ठीक है ना। तो ध्यान में रख के इसको भरना है और इसका ऑर्डर आपको बिल्कुल सही से रखना है। देखिए कुछ बातें हैं, मैं अच्छा ये जो बातें मैं बताऊंगा आपको, इसका ये मतलब नहीं कि आप यही सुन के यही बातें देख करके भर दोगे, आपको भरना भी नहीं है। मैंने अठारह में भी, मैंने सी एच एस एल में भी लोगों को बोला है कि मैं आपको बातें बता रहा हूँ, आप सुनिए, देखिए, सबकी बात देखिए, सबकी सुनिए आप, लेकिन आपको अंत में फ़ैसला खुद ही करना है। नंबर आपने गेन किया है, सैलरी आपको लेनी है, पोस्ट आपका है बच्चे, लाइफ आपकी है, डिसीजन आपको ही लेना है, इसको दिमाग में रखिए। किसी के कहने पर आप ना कभी कभी पोस्ट भरना ना भरना चाहिए, और आप भरोगे भी नहीं, इतना आपको समझ है ही, राइट। कोई बातें आपको बताता है तो आप बस उनको सोचते हो, देखते हो, आपको लगता है कि सही है गलत है जो भी है, इतनी समझ आपके अंदर बिल्कुल है और ये कोई भड़काने या किसी तरह की बात नहीं है, राइट। आप अपना बिल्कुल सोच समझ के ही फैसला लेना, और मैं आपको फिर बोल रहा हूँ फैसला आपको ही करना, करते आप ही हो, राइट। देखो पहली बात आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप पोस्ट प्रेफरेंस भरोगे तो एक मार्केट में या एसएससी में एक ट्रेंड चल रहा होता है कि जैसे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर का हल्ला, एक्साइज का हल्ला, एग्जामिनर का हल्ला, एक ये मार्केट में जो एक दिखावा वाला जो रहता है आपका, जो एक मार्केट से बना होता है एक आपका कि यार इसकी वैल्यू इनकम टैक्स में छापा वगैरह, पैसा वगैरह, ये चीज़ होता है, तो ये एक ऊपरी चीज़ होता है। और एक होता है कि अभी प्रेजेंट में क्या चल रहा है, राइट। तो अगर आप देखोगे तो प्रेजेंट में बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई हैं, राइट। रिगार्डिंग ट्रांसफ़र को लेके, काम के नेचर को लेके, फैसले, सब चीज़ें बदल रही हैं आपकी धीरे धीरे। तो आपको जो फैसले करने हैं प्रेजेंट को देख करके ही करने हैं, ना कि हो हल्ला किसका लेके चल रहा है ये, कि आपने पुराना देखा कि लोग बोल रहे हैं कि यार इतना पैसा छापोगे, यार ये हो गया वो हो गया, इतनी पावर है इसमें, आप थ्री स्टार मिल जाएगा, बंदूक मिल जाएगी या सी बी आई के पास, ये सब चीज़ें नहीं हटा करके अभी प्रेजेंट में क्या चल रहा है वो देख करके भरना है, राइट। तो पहले बिल्कुल दिखावे के पोस्ट में नहीं जाना है एसएससी की, राइट। कई बार ये देखा गया है कि लोग ने ये दिखावे में ये पोस्ट ले ली, कोई भी एक्स वाई जेड।
बाद में वो लोग चौबीस सौ तक के लिए मूव कर रहे होते हैं, राइट। ये केस मैंने बहुत हैंडल देखे हैं और बहुत सारे लोगों के फ़ोन ऐसे आते हैं, राइट। तो उसमें बिल्कुल आपको नहीं फंसना, उस ट्रैप में नहीं जाना है, राइट। लोग कहें या ना कहें वो अलग बात, बाद में आपको चीज़ें समझ में आती है। अब ये शुरू का कुछ दिन का हल्ला रहता है आपको, बाद में आपको फिर बाद में रिग्रेट होता है। तो ये पहली चीज़ ध्यान रखना कि बिल्कुल हो हल्ले पे मत जाना, सोच समझ के जो अभी प्रेजेंट में जो चल रहा है सिनेरियो, जो अभी क्या चल रहा है उसको देख करके ही भरना है आपको, राइट। तो देखो अभी जो मैं आपको बातें बताऊंगा कि मैं किस बेसिस पर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये बेसिस है जब मैंने सी जी एल अट्ठारह में सबसे पहले पोस्ट प्रेफरेंस का पेड सर्विस स्टार्ट किया था। पेड सर्विस में लोग मुझसे रिव्यू जानना चाह रहे थे या फिर लोग थोड़ा सा डिस्कशन, देखिए होता है क्या है कि आप कुछ चीज़ों में कंफ्यूज होते हो, राइट। तो पहले तो मैं ऐसे ही कर रहा था, लोगों से बातें हो रही थी चैट वैट में, लेकिन टाइम नहीं था बच्चे, मेरे पास खुद के अपने क्लासेस होती है और खुद अपने के कुछ काम होते हैं, तो मुश्किल था, पॉसिबल नहीं था सबको हैंडल कर पाना। Then मैंने ये स्टार्ट किया पेड सर्विस, तो वहाँ से लोगों के कॉल बड़े अच्छे अच्छे हैं, बहुत अच्छे लोग मुझे मिले जो ऑलरेडी वर्क में थे, काम कर रहे थे, या जो लोग फ्रेशर भी हैं, जो यूपीएससी का मेन्स कई बार निकाले हुए हैं, और बहुत अच्छा लगा, बहुत सारी चीज़ें बताई। तो जिन्होंने जो जॉब में थे ऑलरेडी, वो जब चीज़ें बताते हैं बच्चे, तो आपको और क्लियर पिक्चर निकलता है कि जो आपको भी उस टाइम में जॉब में आप पहली बार घुस रहे हो, वो लोग ऑलरेडी तीन चार साल से काम कर रहे हैं, राइट। तो जो बातें निकल के आई उसमें मैं जहाँ तक समझ पाया, पूरा अपना अट्ठारह का, अभी सी एच एस एल का भी चल रहा है, उसमें कई लोग वर्किंग कॉल आ रही है वहाँ से, तो लोग यही बता पा रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो समझ में आता है वो आता है होम पोस्टिंग का, राइट। अब आप कहोगे यार ये क्या मतलब हुआ कि मेरे स्कोर बहुत अच्छे हैं और मुझे होम पोस्टिंग अगर छियालीस सौ का नहीं मिल रहा है तो क्या मैं अट्ठाईस सौ की तरफ क्यों मूव करूँगा। एक तो बहुत सारे, बहुत देखिए ये सारी बातों पर दस आर्गूमेंट आएंगे, लेकिन मैं उस बात को अभी नहीं हटा रहा हूँ, आप इसको मत आर्गूमेंट में रखिएगा, आप सिर्फ मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा, राइट। तो होम पोस्टिंग को लोग सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस दिए जो लोग ऑलरेडी जॉब में है, ना पैसा ना पावर ना कुछ नहीं बच्चे, सिर्फ ज़्यादा इन्होंने ही बताया, ठीक है ना। और इसके बाद बताऊँ मैं आपको कि होम पोस्टिंग अगर नहीं भी है तो लोग चाह रहे थे कैसे भी करके कि अपने शहर या अपने होम स्टेट के आसपास भी आ जाएंगे तो चलेगा, राइट। बहुत ऐसे बच्चे कॉल आए, लोग किस ग्रेड पे तक कोई बात नहीं बच्चे, कुछ नहीं ना कोई अच्छे अच्छे ग्रेड पे की एक्साइज के कितने लोगों के कॉल आए चेन्नई में, आपको अट्ठारह वाले में करीब उनके बैच का मेरे हिसाब से पचास साठ परसेंट पूरा बैच ही लो ग्रेड पे के लिए अठारह में भर के उन्होंने ट्रांसफ़र लिया इधर की तरफ, राइट। और ऐसे हर जगह से फ़ोन आए, हर जगह से कॉल आए, तो समझ में यही आया कि होम स्टेट होम पोस्टिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कई लोग यहाँ पर होगा कि लोग घर में नहीं रहना चाहते, घर से बाहर भी निकलना चाहते, सभी लोग ऐसा होता है, लेकिन एक टाइम पर आपको भी नहीं समझ में आएगा, जब बाद में समय बीतता है, तीन चार साल सर्विस में निकल जाती है, then आपको अपना शहरी, अपना गांव, अपना जो इलाका होता है वही याद आता है, वही चीज़ें अल्टीमेट आपको काम आती है। चलिए दूसरी बताता हूँ मैं आपको कि जो इंपॉर्टेंट थी वो थी ट्रांसफरेबल जॉब, राइट। लोगों ने ये भी ज़्यादातर देखा या ये भी ज़रूरी है कि अगर आप ऐसी जॉब लेते हो एसएससी की जिसमें ट्रांसफ़र आसानी से हो जाता है या ट्रांसफ़र ओपन है। देखिए एसएससी की जो जॉब है उसको मैं तीन कैटेगरी में बांटूँ तो एक में आपका ट्रांसफ़र हो जाता है, एक में ट्रांसफ़र होता है लेकिन कुछ रिस्ट्रिक्शन है, और तीसरे में ट्रांसफ़र ही पॉसिबल नहीं है, राइट।
जैसे एग्जांपल के तौर पर देखें कि जैसे कुछ तो फिक्स जॉब है आपकी, जैसे दिल्ली वाली जॉब है, उसमें दिल्ली में ही पूरी सर्विस काटनी है आपको, राइट। तो आप ऐसी कोई जॉब पकड़ लेते हो जिसमें ट्रांसफ़र को लेके इशू, जैसे डबल ए का बच्चे, डबल ए का यही दिक्कत आई कि डबल ए में ट्रांसफ़र को लेके बड़ा दिक्कत है आपका, राइट। इसी तरह से आप देखो एक्साइज में आपका, एक्साइज में जोन से बाहर का मुश्किल है आपका, राइट। तो ऐसे सबका अपना अलग अलग है क्राइटेरिया, राइट। तो ट्रांसफ़र अगर आपका है, ओपन है, ईजिली ट्रांसफ़र हो जाता है, तो एक होप रहती है कि चलो तीन साल चार साल तो मैं काट लूँगा एंड then बाद में अपने स्टेट की तरफ आ सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहाँ पर ट्रांसफ़र नहीं है या ट्रांसफ़र की दिक्कत है, वहाँ पर आपके लिए इशू बन सकता है, राइट। तो ये आपको कंसिडर करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, या जो लोगों के रिव्यू है, जो राय है, उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, राइट। और अगर एक ही सर्विस पूरी एक ही जगह पे गुजर जाती है, जैसे मान लो आपको नहीं आइडिया है कि सी एस एस में बाद में आप होम स्टेट ले सकते हो, आप राजस्थान से हो, आप यूपी से हो, बिहार से हो, और आपने दस साल काम किया जब दिल्ली में, तो आपको फिर बाद में लगा कि यार अपना स्टेट देखना चाहिए, फिर आपके पास टाइम नहीं रहेगा कि वापस, या कोई चांस नहीं है कि आप दिल्ली से वापस मूव कर पाओ। और एक जगह पे पूरी सर्विस काटना भी थोड़ा सा बोरिंग हो जाता है। मैंने सी एस एस में कई लोगों से बात किया तो लोग यही कहते हैं कि थोड़ा सा बोरिंग है, कुछ इसमें एक्सपोजर नहीं है, सीखने को नहीं है, देन हम एक्साइज की तरफ मूव कर रहे हैं या दूसरे फील्ड जॉब की तरफ भी देख रहे हैं, राइट। यार पेड सर्विस स्टार्ट करने जा रहा हूँ मैं बीस तारीख के बाद से, राइट। सी एच एस एल का था, मैं बिज़ी था, मैं चाह रहा था थोड़ा टाइम ले लूँ, लेकिन लोगों के मैसेज बहुत ज़्यादा आ गए। यार इस बार मैं ज़्यादा भीड़ नहीं ले पाऊँगा, रीज़न है यार कि हैंडल नहीं हो पा रहा है, सीधी बताऊँ मैं आपको। और मैंने सी एच एस एल में लोगों से कहा था कि जिन्होंने पेड नहीं लिया तो भी कर पाऊँगा मैं रिप्लाई, लेकिन सी जी एल का रिजल्ट आ गया नाइनटीन का बीच में, तो मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गया। और इतने मैसेज बच्चे रहते हैं ना, टेलीग्राम ओपन करते ही इतने, और मुझसे आपको पता है कि जो लोग मुझसे जुड़े हैं, यूट्यूब कमेंट आप देखते होगे कि मैं छोड़ता नहीं कमेंट्स, मुझसे नहीं हो पाता कि लोग पूछते ज़रूर कुछ जानना चाहते हैं ना, कुछ उम्मीद से पूछते हैं, राइट। इसलिए पेड सर्विस जो होगी ज़्यादा भीड़ नहीं होगी, स्टार्टिंग में बहुत कम लोगों को ही मैं रखूँगा, राइट। तो अगर आपको ये करना है, अच्छा अगर आपको आइडिया है पोस्ट प्रेफरेंस का कि कैसे भरना है, क्या क्या रखना, बिल्कुल आप बिल्कुल इसको ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं, या फिर कोई भी इसमें आपको वो नहीं करना है, लेकिन आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो या फिर बिल्कुल नए हो तो देख सकते हो आप, कोई वो नहीं है, ज़बरदस्ती नहीं है। फिर भी मैं कह रहा हूँ कि कमेंट यूट्यूब के मैं ज़रूर कर पा रहा हूँ, टेलीग्राम पर यार बच्चे नहीं हो पाएगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो पा रहा है आपके मैसेज का रिप्लाई कर पाना, राइट। तो अगर आपको ये ज्वाइन करना है तो आप मुझे टेलीग्राम ज्वाइन करके मुझे पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा। कुछ दिन वेट करिएगा आप, दो तीन दिन के बाद मैं आपका रिप्लाई आना करना चालू करूँगा, राइट। तो आप देख सकते हो इसको ज्वाइन करने का, राइट, ठीक है। अगली जो चीज़ है वो है प्रमोशन का बच्चे। प्रमोशन बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है लोगों के लिए, क्योंकि देखिए होता क्या है, कुछ सर्विस एसएससी की ऐसी जिसमें पूरी सर्विस में केवल एक या दो ही प्रमोशन है आपका। जैसे देखो जेएसओ की पोस्ट आपकी, जेएसओ में आपका इसीलिए वो पिटा हुआ है कि दो ही प्रमोशन होता है, एक एसएसए होते हो और बहुत किस्मत अच्छी रही तो आप एडी बनोगे। ऐसे एक साइज़ का भी प्रमोशन का दिक्कत है आपका, राइट। तो ऐसे अगर आप कोई पोस्ट लेते हो, अगर आप वहीं दूसरा देखोगे आप जैसे कोई चौबीस सौ अट्ठाईस सौ लेता है, राइट, और अट्ठाईस सौ का प्रमोशन फास्ट है आपका, तो आप नोटिस करोगे कि वहाँ जहाँ से आपने स्टार्ट किया था आपसे लो ग्रेड पे वाले ने अच्छा ग्रो कर लिया, ग्रोथ कर लिया, या डिपार्टमेंटल एग्जाम दे करके उसने अच्छा प्रमोशन ले लिया, क्योंकि आपको समझ में आएगा कि यार पोस्ट और कितनी मैटर करती है जब गवर्नमेंट जॉब में जाते हो। तो आपसे ऊपर वाला देखोगे कि यार अच्छे रैंक पर है वो बंदा, तो पावर अच्छी मिल रही होती है, फैसिलिटी अच्छी मिल रही होती है, तो एक मन करता है आपका। तो इस वजह से डिपार्टमेंटल एग्जाम और प्रमोशन भी देख करके ही आपको रखना चाहिए, क्योंकि ये अगर मान लो आप कोई अदर एग्ज़ाम नहीं निकाल पाते हो और उसी जॉब में रहते हो तो आप एक पर्टिकुलर पोस्ट पर तो नहीं रह सकते। आपका प्रमोशन हर आदमी ज़िंदगी में ग्रोथ करना चाहता है, तो आपको ये बड़ा फ़ायदा रहेगा, है ना। यार अगली जो चीज़ है वो है वर्कलोड और स्टडी टाइम। आपने एसएससी या बहुत सारी मतलब 50% से ज़्यादा लोगों का जो होता है एसएससी एक बैकअप पोस्ट होती है, एक ऑप्शन होता है आपका, और मेन होता है यूपीएससी के लिए, क्योंकि आप आते ही इस लाइन में इसलिए हो कि चलो यूपीएससी देना है तो एक बैकअप की पोस्ट हो जाएगी, एक दिन तैयारी करेंगे। लेकिन ये ऐसा दलदल होता है कि बाद में आपको अफसोस होता है कि काश यूपीएससी कर लिए रहते तो पाँच साल में कम से कम ये तो पता रहता कि पाँच अटैम्प्ट दिए होते तो यार एक साल में क्लियरिटी रहती कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा। यहाँ पाँच साल आपने वेस्ट कर दिए, राइट। तो यार ये कहने का है कि आप बहुत सारे लोग हैं अभी भी यूपीएससी की तरफ हैं, तो आप स्टडी टाइम और वर्कलोड देख करके लीजिएगा इसमें, क्योंकि कई लोग सोचते हैं कि चलो एक्सरसाइज ले लेता हूँ और तैयारी कर लेता हूँ। देखो करने के लिए लोग इनकम टैक्स आप देखा होगा रैंक वन वाले ने आईआरएस थे तो उन्होंने लिया था, तो लोग करने वाले जॉब के साथ कर लेते हैं। कई सारे लोग बैंक में एसबीआई में काम करते हैं, उनके अच्छे अच्छे स्कोर है बच्चे, तो करने वाले कर लेते हैं, वो एक एक्सक्यूज़ एक बात होती है। लेकिन फिर भी हम देखें जो नॉर्मल ट्रेंड है वो ये कहता है कि जो फील्ड वाली जॉब होती है, राइट, उसमें टाइम नहीं बन पाता, एक रूटीन नहीं बन पाता। जो डेस्क वाली जॉब है, एएसओ वगैरह की पोस्ट है या क्लर्क वाली पोस्ट है, उसमें आपको तैयारी मिल जाता है और आप यूपीएससी वगैरह के लिए तैयारी कर सकते हो, वर्कलोड कम रहता है। तो अगर आप तैयारी की तरफ देख रहे हो यूपीएससी के लिए तो आपको सबसे ज़्यादा इसको प्रेफरेंस देना चाहिए, ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि आपको कैरियर में आपको खुद समझ में आएगा जब वहाँ जाओगे देखोगे आप कि आ, जो आईएएस रैंक के अधिकारी हैं उनके लिए क्या फैसिलिटी है और आपके लिए क्या कितना गैप है प्रमोशन के बीच में, तो आपको खुद अभी लग जाएगा आइडिया। तो एक वहाँ से भी बनता है मोटिवेशन, राइट। तो आप इसको देख सकते हो। अगला पॉइंट और नेक्स्ट है आपका सैलरी। देखो आप कोई भी लोग नौकरी करते हो जो भी है, कहने के लिए होता है देश सेवा है, कहने के लिए कि काम सीखने के लिए, अंत में बात समझ में आती है कि पैसा ही है, सैलरी ही है और फैमिली चलाने के लिए पैसा मैटर है और महंगाई किस स्टेज पे है ये कहने की ज़रूरत नहीं है, घर में रोज़ आपको बताई जाती है इस बात को, है ना। तो यार इसलिए कहा जा रहा है कि सैलरी का भी मैटर रहता है, आपका मुद्दा रहता है। लेकिन मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपके शौक वो नहीं है या आप बहुत ज़्यादा उस तरह के नहीं हो, क्योंकि एसएससी में मैक्सिमम मिडिल क्लास के लोग या फिर छोटे जगह के लोग तैयारी में आते हैं, तो उनकी मैंने ज़्यादातर लोगों से बात की है, बड़े ही डिसेंट लोग होते हैं, मतलब कोई ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ मौज मस्ती वाले लोग होते हैं या फिर ऊपर खर्चा वाले होते हैं, आप समझ रहे हो मैं कहने का मतलब क्या है मेरा। तो उस तरह की आपके नॉर्मल लाइफ है, आपके खर्चे भी लिमिटेड होते हैं, तो आप मैनेज कर सकते हो। इतनी सैलरी है और अब तो बढ़ गया है आपका चालीस हज़ार आपका तो वही हो गया आपका चौबीस सौ वाली ग्रेड पे की, देन मैनेजेबल है आपका, राइट। कि अगर आप लेते हो तो इतने पैसे रहते हैं कि आप काम चला लोगे, अगर आपके इतने ज़्यादा शौक नहीं है तो, राइट।
तो ये देख सकते हो। अच्छा, कुछ पोस्ट होती है जैसे कुछ लोग होते हैं जिनकी सैलरी ज़रूरी इसलिए भी होती है कि पैसा नहीं, कुछ लोगों पे कर्जा होता है, कई लोगों के बैंक वैंक के हैं इंटरेस्ट होता है, ऐसा पता है, सब हज़ार तरह के केसेस होते हैं। तो वो लोग पैसे को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। कई कॉल मैसेज आते हैं लोगों के पास, जब प्रेफरेंस में लोगों से डिस्कस करता हूँ तो लोग कहते हैं कि सर पैसा बहुत ज़्यादा ज़रूरी इंपॉर्टेंस है तो मुझे लेना ही पड़ेगा, देन आप अच्छी पैसे वाली बता दीजिए, सैलरी कम से कम ज़्यादा हो, कुछ अलाउंसेस हो, राइट। कुछ लोग कहते हैं कि सर मुझे बहुत जल्दी ज्वाइन करना है, राइट। इतनी जल्दी होती है बच्चे कि दो महीने का भी उनसे सब्र नहीं होता कि कैसे भी करके मुझे वहाँ से निकलना, आप बता दो ऐसी पोस्ट कि रिजल्ट आते ही दो महीने के बाद ही ज्वाइन आ जाए, मैं नहीं रुकना चाहता यहाँ से, छोड़ना चाहता हूँ यहाँ से, ऐसा भी होता है बच्चे। तो सैलरी वाले में कुछ अलाउंसेस मिलते हैं, जैसे डबल ए में मिलता है ट्रैवल अलाउंस आपका, वैसे जी एस ओ के अंदर भी मिलता है आपको पैसा एक्स्ट्रा। कुछ आपकी हार्ड स्टेशन पोस्टिंग में जैसे हो जाती है तब वहाँ पर पैसे मिलते हैं आपको, और एक सिक्योरिटी अलाउंस मिलता है आईबी के अंदर, सीबीआई के अंदर। तो ये कुछ चीज़ें आपको सीबीआई में आपको तेरह महीने की सैलरी मिलती है। तो ये कुछ अगर आपको सैलरी का भी है तो देन आप ये भी देख सकते हो। लेकिन सैलरी को मैं बताऊँ आपको सबसे लास्ट में रखना चाहिए अगर आपके पास ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आप ये देख सकते हो। और भी आपकी रिक्वायरमेंट हो सकती है, मैं मानता हूँ इस चीज़ को, मैंने बहुत केसेस हैंडल किए, इतने कॉम्प्लिकेट चीज़ें देखी हैं मैंने लोगों के साथ, और सबकी अपनी अपनी ज़रूरतें रहती है। आप अपने आराम से देख कर भरिए, आप इसे सोचना चालू करिए, बीच में पेपर भी आ रहा है वो भी देते रहिए, धीरे धीरे सोचते रहिए। कोई हेल्प चाहिए तो टेलीग्राम पे मैसेज कर दीजिए या यूट्यूब कमेंट का मैसेज कर दीजिए, मैं फ्री होकर ज़रूर रिप्लाई करूँगा।